हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरीके से सिद्ध किया जाएगा साइन 18 अंश बराबर रूट में पाँच माइनस एक बटा चार, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर थीटा बराबर यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है 18 अंश, ठीक है। ये जो साइन के साथ है यही है आपका थीटा, ठीक है, 18 अंश। तो यहाँ पर 18 अंश है, ऐसा कौन सा मान हमें पता है साइन का जो 18 के गुणे में आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझने के लिए यहाँ पर पहाड़ा लिख रखा है जिससे आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पर 18 आता है और अठारह दूना छत्तीस होता है, लेकिन ये साइन ऐसा कोई मान नहीं है जो हमें डायरेक्ट पता हो, ठीक है। चौवन ये भी नहीं पता है और बहत्तर ये भी नहीं पता है और यहाँ पर नब्बे है, अठारह पचे नब्बे, ये हमें पता है साइन नब्बे अंश का मान, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें कितने का गुणा करेंगे दोनों पक्ष में, यहाँ पर किसका गुणा करेंगे, पांच का गुणा करेंगे, ठीक है। अठारह पच्चीस नब्बे क्योंकि होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम पांच का गुणा करेंगे तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारा फाइव थीटा और इस तरफ आएगा ये नब्बे, ठीक है। अब यहाँ पर इसको फाइव थीटा को हम लिख सकते हैं two theta plus three theta, two theta plus three theta बराबर नब्बे अंश, क्योंकि इन दोनों को जोड़ेंगे तो फाइव थीटा ही आएगा। अब यहाँ से हम यहाँ पर टू थीटा बराबर लिख सकते हैं इसको नाइन्टी माइनस ये प्लस का थ्री थीटा है उस तरफ जाएगा माइनस का थ्री थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको दोनों तरफ क्या ले लेना है, साइन ले लेना है, ठीक है। दोनों पक्षों का साइन लेने पर, दोनों पक्षों का यहाँ पर हम लिख देते हैं दोनों पक्षों का साइन लेने पर, साइन लेने पर, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर आपको साइन लगा देना है। यहाँ पर साइन ये टू थीटा और बराबर ये साइन और ये नब्बे माइनस थ्री थीटा, और साइन टू थीटा का सबने फार्मूला पढ़ रखा है। ये फार्मूला है direct two sine theta into cos theta, ये सूत्र होता है इसका साइन टू थीटा का, और बराबर ये साइन नाइन्टी माइनस थीटा का सूत्र है। यहाँ पर हम बगल में लिख देते हैं साइन नाइन्टी माइनस थीटा सबने पढ़ रखा है किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के बराबर होता है, ठीक है। ये जो थीटा रहता है यहाँ पर थीटा ही रहता है, बस साइन का किसमें चेंज हो जाता है, कॉस में चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर साइन का किसमें चेंज हो गया, ये कॉस में चेंज हो गया, कॉस थ्री थीटा। यहाँ पर इसको सेम रखना है, two sine theta into cos theta, और इसको हम लिख सकते हैं कॉस थ्री थीटा का भी सूत्र होता है four cos cube theta minus three cos theta, ठीक है, ये सूत्र है। अब यहां से क्या करना है, ये आ गया two sine theta into cos theta बराबर, इन दोनों में देखा जाए तो कॉस थीटा दोनों में कॉमन है तो यहाँ पर हम कॉस थीटा को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर बचेगा four cos square theta minus sorry यहाँ पर थ्री, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कॉस थीटा ही कॉमन है तो यहाँ पर थ्री बचेगा, ठीक है। अब यहाँ से कॉस थीटा दोनों तरफ कैंसिल आउट हो गए हैं, तो यहाँ से बचा टू साइन थीटा और बराबर में ये four cos square theta minus three. तो आई होप ये आपको दिख रहा होगा अच्छे से। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर ये हो गया टू साइन थीटा बराबर फोर, इस तरफ है साइन, ठीक है, इसको भी हमें किसमें बना लेना है, साइन में। तो हम सबने पढ़ रखा है एक फार्मूला, यहाँ पर लिख देते हैं sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम कॉस स्क्वायर थीटा निकालना चाहें तो वन माइनस ये साइन इस तरफ आएगा तो माइनस का साइन स्क्वायर थीटा हो जाता है। तो यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा के स्थान पे क्या रख सकते हैं, one minus sine square theta रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम यही इसी के स्थान पे पुट करेंगे, इसको लिखेंगे one minus sine square theta, ठीक है। आगे माइनस का तीन जैसे का तैसा यहाँ पर लिख देना है। अब ये हो गया टू साइन थीटा बराबर ये इसका गुणा कर लेना है अंदर, four minus four sine square theta और माइनस का तीन, और इसको सिंप्लीफाई करना है टू साइन थीटा और ये बराबर का ये चार है, ये माइनस तीन है, ठीक है, कितना बचेगा सिर्फ वन और माइनस का फोर साइन स्क्वायर थीटा। अब क्या करेंगे, सबको एक पक्ष में ले जाएँगे, ठीक है, ये जो इस तरफ है इसको सबको उस तरफ ले जाना है। तो यहाँ पर इसको हम यहाँ पर लिख देते हैं। तो यहाँ पर हमारे ये बचेगा क्या, इस तरफ लाएँगे तो यहाँ पर ये हो गया फोर साइन स्क्वायर थीटा और प्लस का ये टू साइन थीटा पहले से ही है और ये प्लस का वन है, इस तरफ आएगा तो माइनस का वन हो जाएगा, बराबर में जीरो। अब यहाँ पर ये देखा जाए तो ये एक प्रकार का द्विघात समीकरण बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए साइन स्क्वायर थीटा, अगर इसको साइन थीटा को एक्स मान ले तो four x square plus two x minus one इसी टाइप का है, ठीक है। तो ये क्या है हमारा एक प्रकार से द्विघाती समीकरण है। तो द्विघाती समीकरण को किस सूत्र से हल करते हैं, श्रीधराचार्य से। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं द्विघाती सूत्र से, द्विघाती सूत्र से यहाँ से हमें किसका मान निकालना है, साइन थीटा का। तो साइन थीटा बराबर हो गया minus b plus minus root के अंदर b square minus four a c upon two a, ये सबको सूत्र याद है। अब यहाँ पर इसमें रखना है, तो बी के स्थान पे क्या है, ये है हमारा टू, ठीक है। तो यहाँ पर ये टू हो गया प्लस माइनस रूट के अंदर टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर और माइनस चार गुड़े चार, ये गुड़ा है, ए, ए के स्थान पे कितना है, ये जो चार है, ठीक है, ये चार और इंटू का सी के स्थान, सी यानी कि अचल पद होता है, ये माइनस का वन है, तो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर माइनस वन लिख देते हैं और पूरे का बट्टा टू ए, दो गुड़े कितना ए, ए यानी कि ये जो चार है, ठीक है, यही है आपका ए। अब बस इसी को हमें सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ पर ये हो गया minus two plus minus root के अंदर चार, और ये माइनस का गुणा माइनस में हो गया, ये प्लस हो गया, चार चौके सोलह, सोलह एक का सोलह, ठीक है, और बटे चार दूना कितना हो गया, ये आठ हो गया, और माइनस दो प्लस माइनस रूट के अंदर ये कितना आएगा बीस, और सोलह चार कितना होगा, रूट के अंदर बीस होगा। और यहाँ पर आपको हम बता देते हैं रूट बीस जब आएगा, रूट बीस को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर इसको लिख सकते हैं टू रूट फाइव। ये सभी को आना चाहिए, क्यों लिखा जाएगा टू रूट फाइव आपको हम बता देते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर रूट में बीस है, बीस का जब वो, हम एलसीएम निकालते हैं तो दो धामा बीस और फिर दो पच्चा दस, फिर पाँच एक का पाँच, यहाँ पर एक जोड़ा दो का बनता है तो दो को बाहर रखते हैं और जिसका जोड़ा नहीं बनता है उसको रूट के अंदर ही पैक रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको लिख सकते हैं दो रूट पाँच और बटे कितना है आठ है। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पर देखा जाए कि यहाँ पर कॉमन कितना है दो, दोनों में कॉमन है, ठीक है, तो ऊपर कॉमन ले लिया हमने दो, तो यहाँ पर बचा हमारा minus one plus minus root के अंदर फाइव और बटे में कितना है यहाँ पर, ये है आठ, दो एक का दो, दो चौके आठ, कैंसिल आउट हो गए। अब यहाँ पर, यहाँ पर अब क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो साइन थीटा का है वो कितने मान निकलेंगे, दो मान, क्योंकि यहाँ पर ये प्लस माइनस दो चिन्ह है, ठीक है। लेकिन जो माइनस वाला चिन्ह होगा वो आपका क्या हो जाएगा, अमान्य होगा। क्यों अमान्य होगा ये आपको हम बताते हैं, क्योंकि प्रथम चतुर्थांश में होगा। जो हमने साइन थीटा, थीटा के स्थान पे हमने कितना अंश रखा था, 18 अंश रख, रखा था, ठीक है। और 18 अंश जो है वो पहले चतुर्थांश में आता है और पहले चतुर्थांश में माइनस होगा ही नहीं, तो ये जो है माइनस वाला अमान्य हो जाएगा, जो प्लस वाला है यही आपका मान्य होगा, यानी कि minus one plus root five बटा चार, या फिर इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा रूट फाइव माइनस एक बटा चार, इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसको। यही हो गया हमारा साइन किसका मान, यहाँ पर थीटा के स्थान पे हमने कितना माना था 18 अंश, तो यहाँ पर रख देते हैं sin18 अंश बराबर कितना है रूट पांच माइनस एक बटा दो, ठीक है, यही हमें लाना था। sin18 अंश बराबर root five minus one upon four. तो I hope ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा, तो अपने कॉपी में इसे नोट डाउन कर लीजिए। धन्यवाद।